Centurion Defense Academy प्रस्तुत करने जा रहा है कहानी नायक दिगेंदर सिंग जी की जैंगिंद साथियों, आज हम आपको एक ऐसे ही महापुरुष्टो रूबरू करना चाहते हैं, जिन्होंने भारत को कारगिन के महायुग में पहली जीत दिलाई थी जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राजस्थान की धर्ती से जन्मे नायक दिगेंदर सिंग जी की 3 सितंबर 1985 को दिगेंदर सिंग के पिता उनको जुन जुरू राजस्थान ट्रेनिंग सेंटर ले जाते हैं, वहाँ उनकी मुलाकात सी ओ कर्मजीत सिंग से होती है गेट पे कोई आया है राम राम साब जी और सुकिंदर से कैसे आना हुआ साब, अब मारा छोड़ा बड़ा होगी ऐसे, अगजे फोज में बरती करवाना है लेकिं से हिसाब, तुमारा छोड़ा की बच्चा है इसे पढ़ाओ, दिखाओ, कहाँ फोज के चक्कर देबार तुमारा छोड़ा बच्चा नहीं है साब जी चाया कती है फोज में वैसे छोड़ा कितने साल का है तु इसके बाद, डिखेंदर सिंग को उनके पिता जी छोड़ कर घर लोट जाते है जस्वीर सिंग, जना डिखेंदर को बुला के लाना इसके बाद, डिखेंदर सिंग ने राज पुताना राइफल दिल्ली सेंटर में ट्रेनिंग नी राज पुताना राइफल ट्रेनिंग सेंटर डिली में ट्रेनिंग पुली कर लिएा बेंके देगेंद्र सिंग् को अपने दो अंपने सात्यों के साथ उनकी बटालियन जो राजपूताला राइफल्स में भेजा गया राजस्तान से दो राजपूत राइफल्स यूनिट में पहुचते ही डेगेंदर सिंग की मुलाकात, उनके यूनिट के सियो करमजीत सिंग से होती है उनकी पहनी पोस्टिंग जम्बू आई उन्हें वहां गोला बारूद उठाने, रखने का कारी सौपा गया 3 माई 1999, पूरा देश नापाक पाकिस्तानी घुस्पैट से बेखबर, चैन की मीन सो रहा था वही सेला को कुफिया सुप्रों से पता चल चुका था, कि पाकिस्तान ने कारगिल के द्रास सेक्टर, तोलोलिंग और अन्य चूटियों पर कफजा जमा लिया है 3 माई 1999, शाम पाच बजे, ततकालिन प्रधान मंद्वी, अटल विहारी वाजपी युद्ध का एलान करते हैं युद्ध का एलान होते ही, सेंट्रल आर्मी कमान बिल्ली में हल्चल शुरू हो जाती है रात के तीन बजे सेना प्रमुक वेद प्रकाश मलिक जी ने एक गुप्ट बैठक बुलाए ओफिसर्स, वाट इस सिट्विशिन राइट नाओ? सर, मुझाहिद दीन और पाकिस्तानी ट्रूप एलोसी क्रॉस करके अंदर आ चुके हैं ओ, इस सिट्विशिन से लगता है, दे आर अल ओबर, ड्राइट सेक्टर, मुस्पूवेदी, पटैरिक सेक्टर, इन्होंने तो पूरे इंडिन टैरिटर पर इक अप जाकर रखा है दे आफ ऑप्पाइट आर्स बंगदस टू ओफिसर, सिट्विशन इस रेली वेरी क्रिटिकल, है कोई ऐसी बेटैलियन जो हिंदुस्तान को टोलो लिंग पे जीत दिला सके? है न सर, तो राजपुताना राइफल, इस बरेशिव उनिट के जवान, नायक दिगेंदर सिंग ने वेश्च कमांडो का किताब जीता सर, इस उनिट का सीओ करम जी सिंग काफी जाना माना ओफिसर है, I know him personally sir, he's a brave guy Officers, we don't have time, connect me immediately from तूराजपुताना राइफल, calling sir Hello, तूराजपुताना राइफल, CEO office Veith Prakash Malik, Chief of Indian Army, is on the line, over and out Jain sir तूराजपुताना राइफल, Commanding Officer, करम जीत सिंग, is on the line, over and out करम जीत जी, आपकी बटेलियन भो, कारगिल मुख करने का ओरडर है You have to report there on 2nd of June, report 1200 hours, over and out Any doubt? No, sir बोनी भी ने चाहिए, over and out Jain sir, Jain doctor जस्मेर से, सारे जवानों को बोलो, CEO office के सामने, पुराण रिपोर्ट करे जी सर सभी जवान, अपने बैरत में सो रहे होके है जवानों, साउधान, इनों ताउधान, इनों ताउधान ने सबको falling करी बुलाया है सबको सी office के बहार आजी रोना है बटालियन, साथान, विस्रफ, जैमा काली बहादूरी का दूसरा नाम, राजपूत्राइफल्स है और मेरे सेरो, कुछ दरिंदे हमारी भारत के सीमा में घुसा आए है उन्होंने हमारी जवानों की गैर मौदूद्गी में कारगिल की पहारियों के भारती बंकरों पर कबजा जमा लिया है और इनी में से एक चोटी तोलो लिंग पर फिर से तिरंगा फेरानी की जिम्मेदारी हमें मिली है कोई सक्थ हम सब कल 1200 आवर्स पे सारे सामान के साथ कारगिल के लिए रवाना होंगे आर यू अल रेड़ी युद्ध का ऐलान होते लिए सभी जवान अपने अपने बैरत में नोट जाते हैं और कारगिल जाने की तयारी में लग जाते हैं क्यों नगेंदर इतना दुखी क्यों है क्या सोच रहा है दिगेंदर बस यही सोच रहा था कि हमें कुछ हो गया तो हमारे परिवार का क्या होगा मैंने तो अपने एक मेने की बेटी का अब तक चैरा भी नहीं देखा हैं इतनी असानी से थोड़ी न मरेंगे हम रातपूद राइफल के जवान है दो तीन को मार की मरेंगे दुखी मत हो नगेंदर हम तेजी साथ हैं तही बोला ची तेंदर अपने साथ बेस कमांडो अप आर्मी दिगेंदर सिंग बिन रहा हैं चिंता मत करो यारो कि राइफल पर वमारी नी रेजिमेंट पहराएगा साथियों हम कारगिल बहुत चुके हैं आज रात हम यहीं आराम करेंगे अगली सुगह आठ बची यो साथ़़़ शक्सर कमांडर प्रेजर विवेक कुपता आचुके हैं जोहिं जैन जवानों तीन जैसियों पचास सतर रैंक्स हाजिरे जनाब जैसा कि हम सब को पता है कुछ कायरों ने हमारी भारतमा की एक खंड़ता पर आच डालने की कोशिस की है उन भेडियों को जन्नत का रास्ता दिखाने का सौभाग्य हमें प्राप्थ हुआ है है कोई भारतमा का सबूत जो मुझे आस्वासन दिला सके कि भारत की पहली जीत करती रगवाही लहराएगा कौन है ये बहादूर बहार आओ साब बास बिटे क्या नाम है तेरा बेस्ट कमांडर आफ दी इंडियन आर्मी नायत दिगेंदर सिंग सेना मेडल डबल चीफ कॉमरेशन काट सर तु ही है दिगेंदर सिंग बहुत सुना है तेरी बहादुरी के बारे आज देख भी दिया जा मैरे सेर तू ही बनेगा इस जंग में इस योनिट का प्लाटून कमांडर धन्यवाज साहब जवानो इसपर्स रात तीन बजे कंपनी कमांडर के बैरक में परमिंदर प्लाटून कमांडर दिगेंदर को बुला के लाओ जी साहब दिगंदर उठो तुम्हें मेजर साहब नहीं बुलाया है आ रहा हूं में ओके सर यस सर जी सर प्लान बन रहा है सर जाहिन सर आओ दिगंदर तुम्हारा ही इंतजार था चलो दिगंदर दानिंग हो चुकी है कल 500 आर्ट पे हमारी कंपनी तोलोलिंग पे चाहाई सुरू करेगी येस सर आर्टी सेला के अगावी हमले से बेखबर तोलोलिंग के उपर कपजा जमाए पाकिस्तानी सेला के बंकर का त्रिश्य और जनाब इतनी रात को जुगे हुए है क्या हुआ कुछ नहीं आसिफ वजूर मुसर्राफ ने हिंदुस्तान सेना की ठितमत करने की आशनकाज़त आई है क्या जनाब आप ही क्या मजाद कर रहे हो पंद्रह हजार फीट की उंचाई की चड़ाई करना इन काफिरों के बसके नहीं आगे से आएंगे तो फाकिस्तानी एमेम जी की गोलिक आएंगे और पीछे से आएंगे तो जहनलूं में पहुंच जाएंगे वही नहीं आशिफ हकूमत को डर है कि कहीं अगनी से कत्तर की तरह ये काफिर सिर हमला न कर दे ऐसा कुछ नहीं होगा जनाब आप अपनी मोज में मस्त रहें विलाल जनाब के लिए एक और पैक बनाओ ठीक है तुम दोनों लजर बनाए रखो एक भी काफिर उपर ना निबाए जनाब इन हिंदुस्तानी काफिरों ने हमला कर दिया है पाकिस्तानी पौजी इंदुस्तानी जवानों को आता देख लेजे है ये कैसे हो गया तुम हराम करो को एक गाम किया ता वो भी तुम सबसे ना हो पाया चलो चलो अब समय नहीं है बात करने का क्यों अन्वर खान धर गया अरे ओ हिंदुस्तानी काफिर तुरी बाजू में दम है तुमेरे सामने आ सबर कर ले साले इंदुस्तानी फाजी हूं फीट बीचे गोली नहीं मारूंगा तु दर्मत हुआ हमे MRH de टिक happens इंसरे साक्ड मालोडोड़ इंसरे से भीचे सकर ठाक और बाजवार गोन्या करने है वर्यजय ज्यबीच Kapkak सवनिननिलो सहाब इंपकिस्तानी इंद्च गौवत करणा सहाब एक बचल सिंग पुश रही होगा तेरे को नहीं साब अब मैं नहीं पचूंगा साब में पत्क पत्रों में उर्दा बाप तरफिक बोली पाकिस्तानी मेजर अरवर खान इंदुस्तान का फोजी पीट पिछे वार नहीं करता तेरे सामने हुँ मैं सामने यां पानी फेर कर दो राजपुताना राइफल्स के जवान नायव डिगेंदर सिंग ने पांच कोली लगने के बाद भी 48 पाकिस्तानियों को मार कर अपना नाम इतिहास के सुनहरे पन्नों पर दर्ज कराते हैं जंग तो चंद राज होती है जिन्दगी बरसों तलक अरे साप जी मैं बाप बन गया हूँ बाप मेरे घर बेटी पैदा हुई है तो अपने एक मेने की बेटी का अब तक चैरा भी नहीं देखा हैं तो लोलिंग पर विजय प्राप्त करने के पश्चात युद्ध के शूरवीर नायक दिगेंदर सिंग जी को कुछ दिन के लिए सेना अस्पताल श्रीनगर में भरती किया गया कुछ दिन बाद उन्हें कमान होस्टी के पुड़े में आगे के इलाज के लिए भेज दिया गया इसके बाद 15 अगस्त 1999 को नायक दिगेंदर सिंग जी को उनके अदमे साहस और देश भक्ती के लिए उन्हें राष्ट्रपती डॉक्टर किया नारायनन के द्वारा महावीर चक्र के सम्मान से नवाजा गया यजी यजी स framework सक्राच्चर के लिए भबर धर थी नवारी चक्र करिक दोर्ज के सक्राश ठी भ लिए ओनके जी उन्हें कर दोददर साहस घरो सraf आजब। चक्पशे भ Ariadu